तो कैसे हैं आप लोग? Samsung A25 5G mobile में आपको एक बिग सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल रहा है। 50 मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा मिल रहा है, जिसके साथ आप 4K में वीडियो शूट कर पाओगे और 5 एनएम आर्किटेक्चर में बिल्ड हुआ एक दमदार प्रोसेसर मिल रहा है। तो और क्या क्या एक्साइटिंग फीचर्स आपको इस मोबाइल में मिल रहा है, जानने के लिए ये वीडियो आपको पूरा देखना पड़ेगा। तो हेलो फ्रेंड्स, मैं susmita और आप देख रहे हैं susmita tech review चैनल। तो पहले ही हम जान लेते हैं कि इस मोबाइल में आपको डिस्प्ले कौन सा मिल रहा है। इस मोबाइल में आपको मिल रहा है 6.5 inch full H D plus super AMOLED water drop notch display. इसका रिफ्रेश रेट है 120 हर्ट्ज, इसका टच सैम्पलिंग रेट है 240 हर्ट्ज, इसका ब्राइटनेस है 500 निट्स। इसमें गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन देखने को मिल जाएगा। इस मोबाइल में 6.5 इंच का full H D plus super AMOLED display देखने को मिल रहा है, यानी डिस्प्ले का वीडियो व्यूइंग एक्सपीरियंस बहुत ही अच्छा होने वाला है। उसके साथ साथ वाटर ड्रॉप नॉच डिस्प्ले का यूज किया गया है, यानी डिस्प्ले का लुक थोड़ा बैकडेटेड होगा और 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिल रहा है, यानी डिस्प्ले काफी स्मूथ काम करेगा रेगुलर डे यूज का काम करने के टाइम या मल्टीटास्किंग करने के टाइम। और 240 हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट मिल रहा है, यानी इस मोबाइल के टच रिस्पॉन्स भी बहुत ही अच्छा होने वाला है। और सुपर एमोलेड डिस्प्ले होने के साथ साथ 500 निट्स का ब्राइटनेस मिल रहा है, यानी इंडोर सिचुएशन में तो इस डिस्प्ले की विजिबिलिटी ठीक ठाक काम करेगा, पर आउटडोर सिचुएशन में थोड़ा बहुत दिक्कत आएगा। वजन के बारे में अगर बात करें तो इस मोबाइल के वजन है 197 ग्राम के आसपास और इसका थिकनेस है 8.3 mm। इस मोबाइल में Android 14 operating system Samsung One UI user interface के साथ देखने को मिल जाएगा। बैटरी के बारे में अगर बात करें तो इस मोबाइल में 5000 mAh का lithium polymer battery 25 watt fast charger के साथ देखने को मिलेगा। इसके अलावा USB type C charging port, 3.5 mm headphone port और dual speaker with Dolby Atmos भी देखने को मिल जाएगा। सिक्योरिटी के बारे में अगर बात करें तो इस मोबाइल में साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर और फेस अनलॉक के सिक्योरिटी सिस्टम मिलेगा, जो 240 हर्ट्ज टच सैम्पलिंग रेट होने की वजह से बहुत ही फास्ट काम करेगा। ये मोबाइल तीन कलर वेरिएंट में मार्केट में लॉन्च हुआ है, ब्लू, येलो और ब्लू ब्लैक। तो इन तीन कलर्स में से आपको सबसे ज्यादा कौन सा कलर पसंद आए कमेंट करके जरूर बताना, क्योंकि आपके हर एक कमेंट मेरे लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। रियर कैमरे की अगर बात करें तो इस मोबाइल में आपको 50 मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा देखने को मिलेगा। इसका जो प्राइमरी लेंस है वो है 50 मेगापिक्सल का और इसका एपर्चर है एफ वन पॉइंट एट और एक 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल और 2 मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस देखने को मिल जाएगा। इस कैमरे के साथ आप 30 फ्रेम पर सेकंड में 4K वीडियो शूट कर सकते हैं, यानी इस मोबाइल में आपको रियर कैमरा बहुत ही अच्छा मिल रहा है। इस कैमरे के साथ आपका फोटो या वीडियो का आउटपुट बहुत ही शानदार होने वाला है।
और आप में से जो कोई भी सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर से या वीडियो या फोटोग्राफी करने के शौकीन है, उसके लिए ये मोबाइल बहुत ही अच्छा होने वाला है। इस मोबाइल के फ्रंट में आपको एक 13 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाएगा। इस कैमरे के साथ आप 30 फ्रेम पर सेकंड में फुल एचडी वीडियो शूट कर सकते हैं। यानी इस मोबाइल के सेल्फी कैमरा आपको एवरेज लेवल का मिल जाएगा। कनेक्टिविटी की अगर बात करें तो इस मोबाइल में 5G, WiFi 5 dual band, Bluetooth 5.3, dual 4G VoLTE और एनएफसी की फैसिलिटी भी देखने को मिल जाएगा। प्रोसेसर की अगर बात करें तो इस मोबाइल में आपको सोनी एक्सिनॉस 1280 प्रोसेसर देखने को मिलेगा। ये एक 5 एन एम ऑक्टाकोर प्रोसेसर है और इसका मैक्सिमम क्लॉक स्पीड है 2.4 गीगाहर्ट्ज। इसमें माली G68 MP4 GPU का यूज किया गया है। इस मोबाइल में आपको 5000 mAh का बैटरी मिल रहा है और सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिल रहा है और उसके साथ साथ 5 एन एम आर्किटेक्चर में बिल्ड हुआ एक प्रोसेसर मिल रहा है, यानी बैटरी बैकअप आपको बहुत ही अच्छा मिलने वाला है। और इसके अलावा रेगुलर डे यूज का काम या मल्टीटास्किंग वगैरह आप इस मोबाइल के साथ स्मूथली कर सकते हैं और हाई ग्राफिक्स का गेम भी आप इस मोबाइल के साथ बहुत ही अच्छी तरीके से खेल सकते हैं। ये मोबाइल दो स्टोरेज वेरिएंट में मार्केट में लॉन्च हुआ है, eight G B one twenty eight G B और eight G B two fifty six G B. इसका रैम टाइप है L P D D R four X और इसका स्टोरेज टाइप है यू एफ एस टू। इसमें हाइब्रिड सिम स्लॉट सपोर्ट करेगा। इस मोबाइल के eight G B one twenty eight G B variant का मार्केट प्राइस है twenty six thousand nine hundred and ninety nine rupees और eight G B two fifty six G B variant का मार्केट प्राइस है twenty nine thousand nine hundred and ninety nine rupees. तो बजट के हिसाब से देखा जाए तो इस मोबाइल में आपको सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल रहा है, पर डिस्प्ले का लुक थोड़ा बैकडेटेड होगा और ब्राइटनेस थोड़ा ज़्यादा दे देता तो और भी अच्छा हो जाता, पर रिफ्रेश रेट और टच सैम्पलिंग रेट आपको इस मोबाइल में बहुत ही अच्छा मिल रहा है। और इस मोबाइल के रियर कैमरा भी आपको बहुत ही अच्छा मिल रहा है, 50 मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा, जिसके साथ आप 4K में वीडियो शूट कर पाओगे। और इसके अलावा इस मोबाइल में परफॉर्मेंस भी आपको बहुत ही अच्छा मिल रहा है, क्योंकि इस मोबाइल में सिक्स एन एम आर्किटेक्चर में बिल्ड हुआ एक प्रोसेसर देखने को मिल रहा है। यानी आप में से जो कोई भी सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर से या वीडियो फोटोग्राफी करने के शौकीन है या बहुत ही हेवी मल्टीटास्किंग करते हैं या हेवी रेगुलर डे यूज का काम करते हैं, उसके लिए भी ये मोबाइल बहुत ही अच्छा होने वाला है। तो मेरे हिसाब से तो ये मोबाइल बहुत ही कम बजट रेंज में बहुत ही अच्छा मोबाइल होने वाला है आपके लिए। तो इस मोबाइल के बारे में आपका क्या राय है कमेंट करके ज़रूर बताना, और वीडियो अगर अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर करके जाना और ऐसे ही मोबाइल से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके जाना।